Rajya sabhatv का ये बेहद ख़ास प्रोग्राम है Guftagoo, और Guftagoo में आज है हमारे साथ national award winning filmmaker lipika Singh Darai. Lipika Singh Darai. Lipika Singh Darai युवा filmmaker, scriptwriter और sound recordist हैं।
କିଛି ଦିନ ପରେ ଏମିତି ଏକ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ସେ ମୋତେ ଜେଲ୍ ବିଷୟରେ କହିଲା। ଜେଲ୍ ଗଲା ପରେ ବହୁତ ମାସ ଧରି ତା ଦେହ ଓ ମନ ଖରାପ ରହୁଥିଲା। ସେଇଠି ରହି ସେ ଜାଣିବାକୁ ପାଇଲା ଯେ ତା ବୟସ ଅଠରରୁ ବେଶୀ ହେଇଥିଲେ ତାକୁ ଆଜୀବନ କାରାଦଣ୍ଡ ବି ହେଇପାରିଥାନ୍ତା।
ଏଇ ଘର ମୁଁ ଆସିକି ବସିଛି, ମୋ ଏ ପାଖେ ଶୋଇଛେ। ସତ ତମେ ଦେଖିପାରିବନି, ମୁଁ ଦେଖୁଛି, ଏଇଠି ଶୋଇଛେ।
Odisha के Mayurbhanj जिले में एक आदिवासी समुदाय में जन्मी Lipika अब तक कई नॉन फीचर फिल्में बना चुकी हैं। lipika Singh Darai ने Odisha के ही एक छोटे से गांव में प्रारंभिक शिक्षा आरंभ करके भारत के प्रतिष्ठित Film and Television Institute of India यानी FTII से sound engineering और audiography में विशेषज्ञता हासिल की है। अपने छोटे से फिल्म करियर में ही Lipika film निर्माण और निर्देशन में 4 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीत चुकी हैं, जो उनकी अपने समकालीन फिल्म निर्माताओं और निर्देशकों के बीच एक उल्लेखनीय उपलब्धि है।
ମୁଁ କିଛି କିଛି ନଦୀ ପାର କରେ।
Lipika ने 2010 में Hindi-Marathi film Garuda के लिए बेस्ट audiography का 57वां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता, तो वहीं भारत सरकार ने Lipika को 2013 में फिल्म कांकी ओ सापो के लिए श्रेष्ठ नरेशन और वॉइस ओवर श्रेणी में Rajat kamal Samman से नवाजा।
Non-feature film section के मुख्य पुरस्कार best narration voice over lipika Singh Darai को Rajat kamal film Kanki O Sapo के लिए।
Lipika Singh Darai gets the Best Narration Award for her soulful and enigmatic interior rendition of dialogue between two generations that operates at an allegorical level, gently synthesizing apparently unrelated visuals, leaving the viewer with a strong sense of evocation.
चौंसठवें राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कारों के बीच lipika singh darai ने सर्वश्रेष्ठ शैक्षिक फ़िल्म द वाटरफॉल के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार जीता।
Local people think that they own these forests.
Lipika को अनेक फिल्मोत्सवों में बतौर जूरी और चयन समिति के सदस्य के तौर पर भी आमंत्रित किया जाता है। Lipika Odisha में ही रहकर अपनी फ़िल्म संबंधी गतिविधियाँ संचालित करती हैं। बहुत बहुत स्वागत है Lipika.
नमस्ते।
हम जानते हैं कि आप उड़ीसा में पैदा हुई और वो भी Mayurbhanj के इलाके में।
जी। हम्म।
तो किस तरह की जगह है जहां आप पैदा हुई हैं?
आ, बहुत छोटा सा एक शहर है बारीपदा, जहाँ पे आ, मैंने अपना बचपन गुजारा है। आ, और अभी अगर मैं अपने बचपन को देखती हूँ तो लगता है कि वाह क्या समय था। मतलब मुझे सब कुछ करना था, पूरा शहर देखना था, सब लोगों से मिलना था, तो ऑलमोस्ट सबको जानती थी, सबसे मिलती थी, गाना गाती थी, डांस करती थी, पेंटिंग करती थी और स्कूल भी जाती थी। तो मुझे समय ही नहीं मिलता था। स्कूल से वापस आते वक्त एक छोटा सा पंप हाउस था जहाँ पे घुस के बहुत सारा समय भी स्पेंड करती थी। तो अभी जब देखती हूँ शहर मुझे ऐसा लगता है, बट तब जब बचपन में वहाँ पे जीती थी तो मुझे सच में लगता था कि बहुत एक छोटी सी दुनिया में रह रही हूँ। और उसके आगे क्या है, कैसे लोग हैं, क्या करते हैं, उनकी पसंद क्या है, वो लोग कैसे जीते हैं, वो मुझे बहुत ज़्यादा उसकी भनक ही नहीं थी। तो शहर को देखा जाए तो ऐसा ही था, बहुत ज़्यादा एक्सपोजर मतलब नहीं था।
और किस तरह का परिवार है आपका जहां आपका जन्म हुआ, जिस परिवार में?
मैं एक हो ट्राइब को बिलोंग करती हूँ, जो एक tribal community है। तो मेरे मम्मी पापा भी वही उसी कम्युनिटी के हैं। बहुत ओपन माइंडेड है बेसिकली। ऐसा कभी नहीं है घर पे कि तुम्हें ये पर्टिकुलर कुछ करना है, यही करो, वो करो। ऐसे ही छोटा सा परिवार है मेरे बहन के साथ, चार लोग हम लोग हैं हैं। पापा बैंक मैनेजर थे, मम्मी पूरा समय बच्चों के पीछे बिताना जैसे होता है, बच्चों का सपना उनका सपना, वैसे ही पढ़ाई करो, गाना गाओ, बस ऐसे ही समय था, ऐसा ही फैमिली है।
कभी आपने अपने परिवार और जो फोर फादर्स हैं उनकी जो उनकी श्रृंखला को रिविज़िट करते हुए पाया है कि शिक्षा का क्रम कब से शुरू हुआ होगा आपके परिवार में?
हम्म। मेरे मम्मी पापा से ही।
हम्म।
या the first generation post graduates if I can say that. So I think उन्होंने ही, मेरे मम्मी और मेरे पापा ने, उन्होंने ही पहली बार जो फैमिली से दूर जाके पढ़ना, एक गांव से दूर जाके पढ़ना और अच्छी तरीके से पढ़ाई करना, फिर अपने अपने फील्ड में कुछ करना, शायद वो लोग एक्चुअली में वो लोग पहले ही हैं।
अच्छा, तो फिर आपकी खुद क्या शिक्षा हुई, कहाँ से हुई?
मैंने बारीपदा में स्कूलिंग किया। उसके बाद बिकॉज़ मेरे पापा बैंक मैनेजर थे तो उड़ीसा में बहुत सारे शहरों में घूमे। उसके बाद ग्रेजुएशन मैंने विशाखापट्टनम में किया, कॉमर्स में। दो मुझे टेंथ स्टैंडर्ड के बाद म्यूज़िक में ग्रेजुएशन करने का बहुत मन था, लेकिन उतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी फैमिली में कि एक इंसान म्यूज़िक में भी ग्रेजुएशन कर सकता है, तो वो नहीं हो पाया। और एक पॉइंट पे मुझे लगा कि मुझे you know हर वक्त मम्मी पापा जो सोच रहे हैं उसके हिसाब से you know करना छोड़ देना चाहिए और मैं क्या कर सकती हूँ देखना चाहिए। तो मैंने ऐसे ही मे बी थोड़ा सा रेबलियस होके कॉमर्स पढ़ाई कर दी कि मे बी एम बी ए करके कुछ अच्छी सी नौकरी करके बहुत सारा पैसा कमाऊंगी, उसके बाद अपने ड्रीम्स को चेज़ कर पाऊँगी। पर तब भी बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं था कि ड्रीम है क्या, करना क्या है, गाना गाना है तो गाने को लेके भी क्या करना है, क्योंकि बचपन में मेरी हिंदुस्तानी क्लासिकल में सात आठ साल की ट्रेनिंग रही है और उसी से ही मतलब you know एक एक न्यू वर्ल्ड मैंने डिस्कवर किया है। तो कॉलेज में, जैसे विशाखापट्टनम में कॉलेज में पढ़ने के बाद, कॉमर्स ख़त्म करने के बाद I didn't feel like studying M B A और doing any sort of that sort of work. So I thought that अगर मैं अपने you know the creative field को चेज़ नहीं करूँगी तो शायद मेरे अंदर कुछ मर जाएगा। तो फिर इस समय मैंने फिल्म इंस्टीट्यूट के बारे में सुना और म्यूज़िक के साथ रह के कुछ करूँगी ये सोच के audiography में, साउंड रिकॉर्डिंग कोर्स में अप्लाई किया और मेरा हुआ और मैं पुणे में पढ़ने लगी और वहाँ से एक फिल्म मेकिंग फील्ड के साथ मेरी जर्नी शुरू हुई।
हम्म आपने कहा कि क्रिएटिव ड्रीम को चेज़ करने की जो बात है, ये जो क्रिएटिव ड्रीम कब आपके जहन में आया होगा, मतलब कब आपने पहचाना होगा कि कोई क्रिएटिविटी की कोई तलाश है आपको?
बचपन में आ, मैं बहुत ही सेंसिटिव रही हूँ एंड कॉन्शियस रही हूँ। मुझे याद है कि आई थिंक मे बी पहली बार आ, प्यार को महसूस करना कि आप किसी को प्यार करते हैं या पसंद करते हैं, चाहे वो इंसान हो या कोई एनिमल हो या कुछ भी। शायद तीन चार साल की मैं जब थी, मेरी एक चिड़िया से बहुत दोस्ती हो गई थी, एक वाटर क्रो के साथ बहुत ज़्यादा दोस्ती हो गई थी। That crow used to come to my window and sit there and I used to be very small और मैं रोज़ मिला करती थी। एक बार मुझे uh, uh, कुछ तो मैं बीमार पड़ गई और uh, जा नहीं पाई विंडो तक और तीन चार दिन के बाद मैं बेहतर महसूस कर रही थी और मेरे मन में भी था कि मैं मुझे मिलना है उस चिड़िया से जाके, पर मैंने कुछ तो हुआ मेरे मन में और मुझे लगा कि नहीं और दो तीन दिन उसको भी वेट करवाते हैं, देखते हैं क्या होता है, उसको भी वेट करने देते हैं। तो ऐसे जानबूझकर मैं तीन चार दिन उस खिड़की के पास नहीं गई। और मेरे पापा का बोलना है कि वो the bird used to come every day and after seven eight days मैं जब जाती हूँ अभी तो you know वो मुझे देखने को मिलेगा वो कितना उतावला है क्या है, and the bird didn't come back. So it was a big sense of loss for me at that point in time and I could feel it. और तभी मुझे तब से एक डर भी रह गया है मन में कि you know if you are connected to some someone or something so deeply, just don't play around with that <laughs> emotion. और तभी ही uh, मैं हमेशा याद करती हूँ, मैं आई थिंक चार साल की थी जब पहली बार स्कूल गई। घर पे रोती थी कि मुझे जाना है जाना है, तो भेज दिया। और वहाँ पे मेरे स्कूल टीचर थे और मुझे सच में उनसे प्यार था, you know I could feel it, I used to love him. So बहुत कॉन्शियस और अवेयर रहती थी अपनी फीलिंग्स के साथ तभी। और उसके बाद जो मेरी स्कूलिंग हुई, हमारी पापा का ट्रांसफ़र एक बहुत छोटे से गांव में हुआ था, तो वहाँ पे जो स्कूल था नीचे बैठ के पढ़ते थे, बहुत ही गांव का स्कूल था, नीचे बैठ के पढ़ते थे, गांव का स्कूल, और चारों तरफ बहुत बड़े बड़े पेड़, like having that character, you know, old इमली के पेड़, आम के पेड़। सो उन सब के साथ you know मेरी मैं पढ़ाई स्टार्ट किया। खिड़की से कूद जाओ बाहर, सांप पकड़ो, बिच्छू पकड़ो, जो भी पकड़ो, सब बच्चे सिखा देते हैं वहाँ से। तो वो जिस तरीके से मैं बड़ी हुई ना, I always feel that शायद तभी एक रियल वर्ल्ड के साथ एक अपनी दुनिया बन चुकी थी एक्चुअली तभी। और उसके बाद जब मैं सात साल की हुई, मेरी म्यूज़िक टीचर आए और हिंदुस्तानी क्लासिकल मेरे मम्मी ने बोला तुम्हें सीखना है, तो मैंने बोला ओके सीखते हैं। तो उन्होंने सिखाना शुरू किया। I think जो एक इमेज, विजुअल इमेज, अगर आप पूछेंगे कि एक क्रिएटिवली कैसे तुम्हारे मन में आया, तो एक म्यूज़िक से आया, एक सुर से, जो पहले हम सारे गामा पा ध नि सा सीखते थे, वहाँ से आया। एक सुर गाती थी और मैं कुछ इमेजिन करती थी, तो वहाँ से वो क्रिएटिव वर्ल्ड you know शुरू की शुरुआत हुई।
अच्छा, आपको लगता है कि ये सब बातें जो अभी आप हमसे कर रही हैं, ये पहले भी कई बार अलग-अलग इंटरव्यूज़ में या ऐसी पर्सनल सेटिंग में आप कर चुकी हैं और एक रिकॉर्ड की सुई जैसे कि दोबारा इसी क्रम में, इसी अंदाज में आप पहले बहुत बार बयान कर चुकी हैं?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मैं बहुत कम इंटरव्यूज़ में बात करती हूँ, क्योंकि ऐसे अगर कोई देख ना नहीं रहा हो तो बात करना बहुत बहुत सुविधा उसमें वेरी कंफर्टेबल फील करती हूँ। एक दो इंटरव्यूज़ में मैंने मेंशन किया होगा और कि ये ऐसा है, पर I think जब भी बात करती हूँ समय को रिविज़िट करना दूसरे दूसरे तरीके से हर बार होता है।
हम्म, हम्म। हम्म,
जैसे मैंने कभी नहीं बोला था वो इतनी पर्सनल स्टोरी चिड़िया के बारे में, और पहली बार यहाँ पे किया because
हम्म, हम्म। अच्छा, तो ठीक है, फिर ये बताइए कि ये जो संवेदनशील मन, हम्म, जिसकी बात आपने की, उसको एक अभिव्यक्ति देना, हाँ, और उसके लिए किसी जैसे सिनेमा फिर बाद में आपने चुना, हो सकता है कि आप कविता चुन लेती, नाटक चुन लेती, गायन चुन लेती, लेखन चुन लेती, कोई भी विषय, लेकिन उसके बाद इस बात का एहसास होने के बाद इसे अभिव्यक्त करना है, ये कब शुरू हुआ होगा?
जब मैं हिंदुस्तानी क्लासिकल परफॉर्म करती थी तब से मुझे लगता था कि मैं एक परफॉर्मर हूँ, उससे कम मुझे कुछ समझ में नहीं आता था। अगर किसी भी एक्सप्रेशन के मीडियम में उससे कम कुछ फील होता था तो मुझे थोड़ा सा you know uncomfortable feel होता था। तो जब FTII में साउंड रिकॉर्डिंग का कोर्स मैंने ख़त्म किया, मैंने अपने गुरुजी जो थे उनका म्यूज़िक, उनका वॉइस रिकॉर्ड करने की सोची और तभी मैंने फिर मैं वापस गई उड़ीसा जहाँ पे वो रहते थे और मुझे पता चला ही वॉज़ नो मोर।
हम्म,
तभी मैं लेट मनी कौल जी जो हैं, Director थे, उनके साथ एक फ़िल्म करने जा रही थी। उनके साथ म्यूज़िक के थ्रू ही हम लोग कनेक्टेड थे और वो चाहते थे कि मैं उनकी जो लास्ट फिल्म है उसका साउंड डिज़ाइन करूँ।
हम्म।
तो उनको मैंने बोला ये चीज़ कि You know मैं उनकी वॉइस रिकॉर्ड करना चाहती थी क्योंकि उनका कोई ट्रेस ही नहीं है।
हम्म।
वो सिर्फ सिखाने में बिलीव करते थे, परफॉर्मेंसेस में ज़्यादा बिलीव नहीं करते थे मेरे गुरुजी। उनके पास सिर्फ कोई पुरानी रिकॉर्डिंग होगी।
रिकॉर्डिंग या डॉक्यूमेंटेशन नहीं हुआ।
तो वो जो समय था तब मनी कौल जी ने बोला कि just take the camera and shoot, and मैं भी वैसे ही सोच रही थी पर करेज नहीं था।
हम्म।
बट then camera लिया और मैंने जस्ट शूट करना स्टार्ट किया और वो मेरी पहली फिल्म बन गई, tree a man a sea.
हम्म।
So एक पेड़, एक इंसान, एक uh, समुंदर।
हम्म।
तो वहाँ से whatever feeling I got, it was quite unique. मुझे लगा कि यही मेरा परफॉर्मर का एक पीक फीलिंग है, you know, and I should just keep on doing it.
hmm. ये तो खैर लेकिन FTII जाने के बाद की कहानी आप बता रही हैं, लेकिन अगर आप बारीपदा से लेकर विशाखापत्तनम तक की यात्रा देखें, जहाँ शिक्षा तो आपकी हो ही रही थी और हर गुज़रते साल के साथ मन की एक दुनिया कहीं भटकती ही है, तो उस स्थिति में आपने कब कब पाया कि आपको कुछ अभिव्यक्त करना है?
जी
वो वो कभी मौके बीच में आप देख पाती हैं?
हाँ,
अभिव्यक्त करना है, अपने आप को बताना है, दिखाना है कि अंदर क्या है।
ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस था। ऐसा नहीं था कि मैं गुम हो जाती थी और बीच में मुझे लगता था अरे मैं अभिव्यक्त करना भूल गई और मुझे करना है और मुझे मीडियम की ज़रूरत है। ऐसा नहीं था।
हम्म
हर वक्त एक कंटिन्यूअस प्रोसेस था। जैसे बचपन में मैं गाना गाती थी, परफॉर्मेंसेस करती थी हिंदुस्तानी क्लासिकल के, कभी-कभी, नॉट ऑल द टाइम. कहानियाँ लिखती थी, कविताएं लिखती थी ओडिया में, और लिखने का मुझे बहुत शौक़ था। अ, दो मेरा जो मदर टंग है वो हो है, बट you know हम लोग छोटे शहरों में रह के अपने कम्युनिटी से काफ़ी दूर हो गए हैं और लैंग्वेज में बात नहीं करते।
हम्म
मेरी स्कूलिंग ओडिया मीडियम में हुई है, तो मैं ओडिया में अपने आप को एक्सप्रेस करती हूँ ज़्यादातर। तो मैंने बहुत कविताएं लिखी, स्टोरीज़ लिखा। फिर जब कॉलेज चली गई, वो वो जो दौर था जब मैंने कॉमर्स लिया, तब मैंने शायद ठीक से पढ़ाई भी नहीं की और मोस्ट ऑफ द टाइम कुछ प्लेज़ में, थिएट थिएट्रिकल प्लेज़ में या अ, अपने स्टूडेंट्स को लेके बहुत सारी यूथ फेस्टिवल्स के लिए प्रिपरेशन करना, उसी सब में खोई रहती थी। और शायद उसी के वजह से ही मुझे लगा कि you know इस इसी कंटिन्यूस प्रोसेस को आगे लेके जाना है, लेकिन ऐसा क्या हो सकता है जिस मीडियम में अ, मैं उसको और प्रोफेशनली कर सकूँ।
हम्म
तो फिर ये फिल्म मेकिंग मीडियम एक दूसरा स्टेप रहा।
FTII जाने से पहले फ़िल्मों में आपने वो चमक देख ली थी कि ये एक माध्यम है जिसमें आप अपने को अभिव्यक्त कर सकती हैं?
नहीं, नहीं, क्योंकि you know मैं बहुत ज़्यादा फ़िल्में नहीं देखती थी, बहुत ज़्यादा पढ़ती नहीं थी।
नहीं। हम्म हम्म।
मतलब पढ़ाई तो करती थी because शायद मुझे याद नहीं है कि मैं कभी भी सेकंड आई होंगी अपनी क्लास में।
हम्म हम्म।
uh, मेरे मम्मी का भी बहुत हाथ था उसमें कि you know पढ़ाई करो तो अच्छे से पढ़ाई करो।
फर्स्ट आना है।
वो एक प्रेशर के तरह भी काम दिया, लेकिन एक डिसिप्लिन भी लाया जीवन में। तो uh, उसके बाद you know उस समय में मतलब और भी कुछ पढ़ना है या फ़िल्मों से भी कुछ लेना है, मैं उसमें ज़्यादा समय नहीं दे पाती थी।
हम्म हम्म।
और वैसे बहुत लोगों को you know शब्दों की ज़रूरत होती है। आप अगर कुछ देखें कि लिखी हुई है तो आप उसको पढ़ेंगे, है ना?
हम्म।
पढ़ने का वही प्रोसेस है।
हम्म।
कुछ शब्द हैं, आप उसको पढ़ेंगे। पर मुझे ऐसा कभी नहीं लगा। मैं एक इंसान को पढ़ सकती हूँ, मैं एक घर को पढ़ सकती हूँ, मैं एक पेड़ को पढ़ सकती हूँ, मैं अपने दोस्त को पढ़ सकती हूँ, मैं जीवन को पढ़ सकती हूँ। मेरा वही पढ़ना मेनली वही रहा।
हम्म, ये बहुत दिलचस्प बात है और ये आपसे ही पूछी जा सकती है क्योंकि कितना भी आप कहें कि हम लोग आप एक थोड़े अर्बन माहौल में पली, इसलिए वो जो हो आ, समाज का इथॉस है उससे पूरी तरह तो खैर नहीं कटी होंगी, आ, लेकिन अपने जो पीयर ग्रुप के बीच कभी-कभी ना समझे जा सकने वाला कि मतलब ऐसा कुछ माहौल है जिसमें मैं समझी नहीं जा पा रही हूँ।
जी, जी। हम्म, बिल्कुल नहीं।
I mean there are people who are unable to understand who am I. ऐसी सिचुएशन भी कभी uh, रहती रही बीच बीच में?
Almost most of the time actually वैसे ही, because uh, uh, जब मैं पढ़ती थी तब मोस्टली मेरे जितने भी स्टूडेंट, जितने भी दोस्त थे वो लोग uh, बहुत ज़्यादा tribal community से नहीं थे।
नहीं। हम्म।
और एक चीज़ थी कि मेरे हम लोगों का जो इनकम प्रोफाइल है, जैसे मेरे पापा बैंक मैनेजर थे, तो उससे क्या होता था ना, जो बेसिक जो सोसाइटी में जो एक एक वो है कि आप कौन से इनकम ग्रुप से आते हैं, तो हम लोग थोड़ा प्रिविलेज ग्रुप में चले जाते थे। तो ये हमारी हो कम्युनिटी वाली जो भी डिस्कम्फर्ट है बाकी लोगों के साथ, वो थोड़ा कम हो जाता था।
हम्म हम्म।
I hope you can understand it.
बिल्कुल।
हाँ, सो बट उस वक्त भी जैसे मैंने अपने मेरे मम्मी का जो गांव है वहाँ पे कभी ऐसे मूर्तियों को पूजा करना या घर में भगवान के डिफरेंट डिफरेंट फ़ोटोज़ रख के पूजा करना, ऐसा कभी you know देखा नहीं है।
हम्म।
और मेरी जो नानी थी और मेरे नाना जी के जो बहन थे, मैं उनको भी नानी बोलती थी, जो मुझसे बहुत क्लोज़ थे, उनके इर्द गिर्द मैंने एक फ़िल्म भी बनाया है, dragon fly and snake later, तो उनका बहुत इन्फ्लुएंस रहा है मेरे ऊपर। बहुत स्ट्रॉन्ग एक लेडी थी, तो उनको मैंने देखा है कि अ, कैसे वो अपने पेड़ का ख्याल रख रहे हैं, बकरी का, अ, अपने तालाब का ख्याल रख रहे हैं, क्योंकि तालाब एक जीती जागती मतलब एक एकदम इंसान जैसा, अ, बहुत सारे मछलियाँ हैं, स्नेक्स हैं, क्रैब्स हैं, कितना कुछ है।
हम्म हम्म। हम्म
तो मैंने देखा है उनको वो सब का ख्याल रखते हुए। सो, जब एक इंसान उस परिवेश से आता है तो सडनली जब आप देखते हैं लोगों को कि पागलों की तरह लाइक ऐसे आकार और you know उन उन सबको पूजना और बिलीव करना, उसके ऊपर झगड़ा करना, you know तनाव पैदा करना, तो उसमें मैं बहुत कभी-कभी एक्सप्रेस भी करती थी। और अ, ये वाला क्वेश्चन हमेशा रहता है कि पूजा क्यों नहीं करते हैं, <laughs> you know ये बहुत बड़ा डिफरेंस रहा है कि भगवान के ऊपर तो भरोसा ही नहीं है। तो ये तो एक ही है, और भी कई सारे हैं मेरे चॉइसेस को लेके कि छोटे बाल या लड़कों जैसे कपड़े क्यों पहनना, लुक्स को लेके, काला स्किन, सो ये सब को लेके जब आप आप वॉइस करो इन सब चीज़ों को लेके तो ऑब्वियसली एक दरार तो हो ही जाती है। तो ये मैंने फेस किया है थ्रू आउट।
एक चीज़ और भी है इसमें, वो है कि जब आप ये देखती हैं, मतलब कहीं मैंने पढ़ा कि कहीं नॉर्थ ईस्ट में कोई एक बाहर से आया हुआ आदमी, उसने खेत की मेड़ पर बैठे हुए बूढ़े से पूछा कि माजुली द्वीप कैसे बचेगा? तो उसने कहा कि आप उसे बचाने की चिंता छोड़ दो, वो बच जाएगा। इस तरह अगर आप देखिए, चाहे वो एनवायरनमेंट, इकोलॉजी या जो आ, ये ये जो नए सवाल खड़े हो रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग ये सबको लेके, शहरों के लोगों के लिए वो एक उसका अप्रोच दूसरा है, वो उसको एक स्लोगन प्रोजेक्ट की तरह लेते हैं।
जी।
और आपने नानी के बारे में या जिन भी परिवारजन के बारे में कहा, वो उसका एक तरह का ऑर्गेनिक पार्ट है उस जीवन का।
हम्म। हाँ, एक मेंबर है, मतलब फैमिली मेंबर है, एक जो पेड़ है वो एक सदस्य है।
हम्म।
आई I mean mean, हम लोग we can just talk to the tree और जस्ट You know महसूस कर सकते हैं उनका प्रेजेंस, यही बोलना चाह रही हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
तो उसके लिए बिकॉज़ मेरा वो कनेक्शन था और है भी। अभी रिसेंटली मैंने एक फ़िल्म बनाई थी द वाटरफॉल, जिसमें उड़ीसा के उड़ीसा का ही एक जंगल है जहाँ पे खंडाधार वाटरफॉल है, जिसको एक माइनिंग कंपनी ख़रीदना चाहता था। बहुत हज़ार मिलियन का प्रोजेक्ट था और वहाँ के जो कम्युनिटी लोग हैं, आदिवासी लोग हैं, वो लड़ के फाइट करके, मतलब एक छोटा सा कम्युनिटी, कुछ लोग उस वाटरफॉल को बचा लिए। तो इसको लेके मैं एक डॉक्यूमेंट्री बनाना चाहती थी, लेकिन मुझे एक पॉइंट पे एक प्रोजेक्ट मिला जहाँ पे मैं स्कूल के बच्चों के लिए कोई फ़िल्म बनाना चाहती थी और उसी कॉन्सेप्ट को लेके मैंने एक फ़िल्म बनाया था द वाटरफॉल, जहाँ पे मेन जो जो फ़िल्म का जो कोर है वो ये है कि एक अर्बन लड़का जाता है अपने एक कज़न के पास जो गांव में रहता है और वहाँ पे वो एक वाटरफॉल देखता है। तो और जानता है कि इस वाटरफॉल के साथ लोग कैसे कनेक्टेड हैं उस और कैसे ये सर्वाइव सर्वाइवल के लिए फ़ाइट कर रहे हैं लोग इस वाटरफॉल के सर्वाइवल के लिए। और एक आ, मतलब रियलाइजेशन के ये वाटरफॉल, ये जो झरना है वो नदी बन जाती है और नदी हमारे घर में you know pipe के अंदर बहती है, वॉशिंग मशीन के अंदर, कपड़ों के अंदर बह रही है और नल खोलो तो एक नदी ही बह रही है।
हम्म
तो ये रियलाइजेशन तभी होता है जब आप बहुत ही क्लोज़ हो मिट्टी से, पेड़ से, फूल से, चिड़ियों से। तो बिकॉज़ मैंने ऐसा फील किया है तो वो फिल्मों में भी लाना चाहा।
हम्म हम्म। एक्चुअली यही तो एक क्रिएटिव प्रोसेस है, जब आप अपनी स्मृतियों को और अपने जिस जगह पर आप रहे उसे देखने का जो आपका एक तरीक़ा है उससे ही निर्देशित और गाइडेड होता है। मिसाल के तौर पर अगर आप इस दरवाज़े पर नॉक नॉक कर रहे हैं तो आप एक पेड़ पर नॉक नॉक कर रहे हैं, ये इमेजिनेशन उससे ही जुड़ता है कि कितना आप ऑर्गेनिकली अपने एनवायरनमेंट के साथ जुड़े हुए हैं।
हम्म।
आ, मैं तो इसी बात पे आ रहा था, आपने एक फ़िल्म का नाम तो ले ही लिया।
जी।
जिन फ़िल्मों के लिए आपको नेशनल अवार्ड वगैरह मिले हैं उनके बारे में हमारे दर्शकों के लिए बताइए। ख़ुद मैंने भी बदकिस्मती से आपकी कोई फ़िल्म नहीं देखी है, इसलिए आप हमें बताइए कि आपकी फ़िल्मों में ऐसा क्या है जिनको बार बार इस छोटे से आठ सात आठ साल के फ़िल्म करियर में आपको चार बार नेशनल अवार्ड्स मिले।
जब मैं audiography पढ़ रही थी, साउंड रिकॉर्डिंग, तभी मेरा एक प्रोजेक्ट फ़िल्म के लिए मुझे best sound recording national award मिला था शॉर्ट फिल्म कैटेगरी में। उसके बाद मैंने पहली फ़िल्म अपनी बनाई a tree a man a sea, जो मेरे गुरुजी के ऊपर है, और वो एक बहुत ही ज़्यादा पर्सनल एक्सपीरियंस था। मैं तो वो फ़िल्म किसी को दिखाना भी नहीं चाहती थी, मैं बस बना के अपने कबर्ड में रख देना चाहती थी, जब मुझे मन करेगा तभी देखूंगी।
हम्म हम्म।
वैसे तो मुझे साउंड ही करना था, मुझे ऐसा लग रहा था तभी मनी कौल सर का फिल्म का साउंड करूंगी और उसी तरह इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर्स लोगों के फिल्मों का साउंड करूंगी और हो गया, बहुत अच्छा।
हम्म
पर ये जो फिल्म मैंने बनाया, आ, इसको मेरे जिन्होंने मुझे फिनेंशियली थोड़ा हेल्प किया था ये फिल्म को बनाने के लिए, जो प्रोड्यूसर भी रहे इस फिल्म फिल्म का टेक्निकली, उन्होंने इसको नेशनल अवार्ड में भेज दिया।
हम्म। हम्म।
उन्होंने मुझे पूछा क्या मैं भेज सकता हूँ, मैंने बोला ठीक है भेज सकते हैं। तो इस फिल्म को बेस्ट डेब्यूटेंट फिल्म का अवार्ड मिला, नेशनल अवार्ड। और अवार्ड मिलने के बाद भी शायद मैं साउंड ही करती शायद, आ, पर वो एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा था कि एक मीडियम क्या ऐसा हो सकता है जिसमें आप फिज़िकली महसूस कर सकते हैं किसी इंसान को जो है ही नहीं आपके सामने। वो एक्सपीरियंस था। नेशनल अवार्ड में जब मैंने वो साइटेशन पढ़ा तो एक्चुअली वो साइटेशन इतना मुझे अफेक्ट किया, जिसमें आ, मुझे फ़िलहाल पूरी तरह से याद नहीं है, पर उसमें मेरे गुरुजी का उल्लेख था कि कितनी सरलता से एक स्टूडेंट ने अपने गुरु के ऊपर, गुरु के बारे में ये फिल्म बनाई है और कितना सरल और इवोकेटिव है। तो और जब मैंने जूरी कोई मिले मुझे और उन्होंने मुझे बोला कि you know film देखने के बाद there was a silence. तो आप बिलीव नहीं करेंगे, जब हम लोग फिल्म बना रहे थे, छोटी सी फिल्म है थर्टी मिनट लॉन्ग, तब आ, पहली बार मैंने जब अपनी टीम को बोला कि देखिए ये फिल्म का नाम आ, मैंने सोचा नहीं है, पर इसमें एक समुंदर है, एक पेड़ है और एक इंसान है जो मर चुका है। तो किसी को क्या डॉक्यूमेंट्री क्या ऐसे बन सकता है, क्या है, you won't believe. उस प्रोसेस में जो हमारे ड्राइवर थे कार के, जो हम लोग को लेके जाते थे चार पाँच दिन गुरुजी के घर, he also got involve in the making. देखिए ऐसे शॉट करने से बहुत अच्छा होगा। देखिए वो है नहीं ना इंसान, तो उनके फीलिंग को लाने के लिए आप ना ऐसे शॉट क्लिक कीजिए। तो he was also involve. तो एक ऐसा मीडियम जिसमें इतना सारा इन्वॉल्वमेंट है, सिर्फ आप ही इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, अगर आप बाकी लोगों को इन्वॉल्व कर पा रहे हैं, कितना सुंदर है। तो उसके वजह से मैं कभी इसको छोड़ नहीं पाई। तो फिर मैंने डिसाइड किया मैं उड़ीसा चली जाती हूँ और वहीं पे फिल्में बनाती हूँ। तो फिर मैंने अपने नानी, जो नाना जी की बहन थी, उनको मैं नानी बोलती हूँ, उनका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है, जैसे कि मैंने बोला। उन्होंने She didn't like her husband, तो उन्होंने घर छोड़ दिया था और वापस मुड़ के देखा नहीं था।
हम्म।
She was like a man, मतलब uh, सब कुछ संभालना, घर का सब कुछ, खेती बाड़ी से लेके गाय बैल सब कुछ संभालना। और जब भी वो आती थी खेत से, कुछ ना कुछ तो ऐसे साड़ी में लपेट के लेके आएंगी, फल फूल या कुछ तो, गिलहरी या कुछ भी। तो अ, उनके साथ, उनके याद में, लाइक उनके साथ मेरा क्या रिलेशनशिप था। मैं बॉम्बे में एक प्रोजेक्ट कर रही थी, आर्ट इंस्टॉलेशन प्रोजेक्ट, सिटी को सुनना, city as a studio programme में। तो एक एक आर्ट इंस्टॉलेशन था और उस प्रोजेक्ट में करते करते ही as a sound recordist, sound Mumbai के साउंडस्केप को रिकॉर्ड करते करते ही मन में आ, मैं नानी के साथ बात करने लगी और वो फीलिंग इतना स्ट्रॉन्ग था कि मैंने सोचा अगर मैं बात करने लग रही हूँ, क्या मैं इसको फिल्म इसको फिल्म बना सकती हूँ, इसको कैसे डाला जा सकता है। तो वो जो आर्ट इंस्टॉलेशन का वीडियो था वो मैंने कंप्यूटर में चलाया और एक रिकॉर्डर रखा और मैं जो भी बात कर रही थी नानी के साथ वो रिकॉर्ड किया। और ड्यूरिंग that process मैं नानी की आवाज़ में, मतलब नानी जो मुझे पूछ रहे हैं वो भी बोल रही हूँ, मैं उनको आंसर भी कर रही हूँ और ये पूरा नरेशन एक स्टोरी जैसा उसमें।
ये नानी के मरने के बाद की बात है।
नहीं, she was alive but no, it was my internal conversation.
हाँ, she was alive but she was not in the recording and हाँ,
तो नानी पूछ रही हैं तो मैं अपनी ही वॉइस में बोल रही हूँ और मैं ही अपने ही आंसर कर रही हूँ। जैसे आप बहुत दूर हैं, मुंबई और उड़ीसा तो दो अलग-अलग शोर पे है ना, तो वो उड़ीसा में रहती है, तो मैं मुंबई में साउंड रिकॉर्ड सब कर रही थी। तो मैं बात, वो पूछ रही हैं, मैं आंसर कर रही हूँ। मैंने सोचा क्या मैं ये कॉन्वर्जेशन पूरे उस इमेज में लगा सकती हूँ, क्या उसको एक फ़िल्म बोला जा सकता है? तो मैंने लगाया और फिर
फिर इमेज में क्या लगा? इमेज में क्या लगा?
वो सारे कॉन्वर्जेशन जो भी मैंने बात किया है, जो भी मैंने रिकॉर्ड किया था।
कॉन्वर्सेशन तो ऑडियो फॉर्मेट में होंगे, तो इमेज में क्या लगाया आपने?
हाँ, इमेज में मैंने वो जो इंस्टॉलेशन के प्रोग्राम में काम कर रही थी, बॉम्बे में बहुत सारे जगहों में जाके मैंने शूट किया था। जिस जगह का साउंड ले रही हूँ वो इमेज शूट किया था। तो वो मैंने दो हिस्से में इमेज को बांट के स्प्लिट स्क्रीन में दो इमेज को रखा और वो एक आर्ट इंस्टॉलेशन था। अभी लेफ़्ट में और राइट में दो इमेजेस हैं और मैं और मेरी नानी है, तो दो वॉइस, मतलब मैं ही बात कर रही हूँ, दो कैरेक्टर।
हम्म।
तो मैंने लगा लगा के देखते हैं क्या होता है, मैं लगाना चाहती हूँ, एक लेटर की तरह भी लग रहा है। तो और एक वो एक फ़िल्म बन गई और उसको best voice narration of the film का नेशनल अवार्ड मिला।
हम्म।
तो इसी तरह मेरी you know ये ये फिल्म भी बन गई।
हम्म।
तो इसी तरह you know film का जो ये एक प्रोसेस है वो आगे बढ़ता गया।
हम्म।
और भी किसी फिल्म का नाम लेना चाहेंगे कि हम लोग आगे चलें?
आ, हाँ, तो बट इसके बाद ये जो फिल्म बनाई ये सब पर्सनल फिल्में थी। उसके बाद मुझे लगा कि आ, मुझे आ, जो इशू बहुत अफेक्ट कर रहा है उस पॉइंट पे, उस पे कुछ करूँ। तो तभी मैं उड़ीसा शिफ्ट हो गई थी और न्यूज़पेपर में हर बार बहुत सारी विच हंटिंग केसेस के बारे में लिख रहे थे लोग, because तभी ही anti witch hunting bill pass हुआ था Odisha में। तो ड्यूरिंग that bill क्या हुआ ना, बहुत जर्नलिस्ट ये केसेस कवर करने लगे, तो बहुत सारे केसेस के बारे में पढ़ने को मिलता था हर रोज़। तभी जो वो केस, वो लॉ के पिटिशनर हैं, somehow she called me and she gave me a chance to visit a few cases. तो मैंने जब वो वो लोगों से मिली और पता ये भी चला कि बहुत सारे लोग मेरे कम्युनिटी के भी हैं, संताल कम्युनिटी के भी हैं, tribal community के भी हैं और अंडर प्रिविलेज जितने भी कम्युनिटीज़ उनके भी हैं। पर तभी ये भी पता चला कि लोगों को लगता है कि ये सब सिर्फ you know डायन और डायन सोच के मार देना सिर्फ tribal communities में ही होता है। तो तभी मुझे एक मैंने सोचा कि इसके ऊपर ये केसेस को लेके फिल्म बनाई जा सकती है, सिर्फ केस समझ के नहीं, इंसानों के ऊपर, क्योंकि केसेस में तो इंसान ही इन्वॉल्व है ना।
हम्म, हम्म, हम्म।
तभी जितनी भी फिल्में मैंने देखा था रेफरेंस के हिसाब से बड़ी बड़ी प्रोडक्शन हाउसेस से, केसेस को केसेस के तरह ही लिया गया है और एक रोमांचक लाइक डायन किसी को बोला जा रहा है और उसमें एक इंसान इन्वॉल्व है, उसकी कहानी, उसका जीवन इन्वॉल्व है, वो पीछे रह जाता है कि ये इंसान एक कटे हुए सर को लेके चला गया, ये बहुत ज़्यादा you know exciting हो जाता है।
मिसिंग है। हम्म, हम्म।
और इंडिया से आए तो एग्जॉटिक, पता नहीं क्या बोल बोला जा सकता है इस चीज़ को। तो एक मेरी फिल्म एक रेबल जैसी थी, लाइक मुझे इसका प्रोटेस्ट करना है। ऐसी भी फिल्म बनाई जा सकती है जहाँ पे हम इसको एक ह्यूमैनिटेरियन नज़र से देखें, अपना पर्सपेक्टिव बदलें, खुद पार्टिसिपेट करें उसमें। तो सम स्टोरीज अराउंड विचेस मेरी I think the most important film that I have made, वो मैंने बनाई। और उसके बाद जो वाटरफॉल मैंने बोला था, उस फिल्म के लिए the best educational national award मिला था। या तो ये मेरी नेशनल अवार्ड की कहानी है। अ, पर बहुत सारे इन्वॉल्वमेंट्स हैं, बहुत सारी चीज़ों के साथ जो मैं आगे बहुत कुछ करना चाहती हूँ।
अच्छा, मुझे बहुत बीच में बहुत एक चीज़ ने मैं, जिज्ञासा जगाई। वो जो आर्ट इंस्टॉलेशन वाली बात है, ऐसे तो मैंने पहले भी इस तरह के ऑडियो प्रोजेक्ट्स देखे हैं, मतलब एक ख़ास तौर पे एक ऑस्ट्रेलियन एजेंसी, एक स्टूडेंट्स ने दिल्ली में एक cityscape, sonic sonic scape of city.
हम्म हम्म।
आप जो कह रही हैं उसमें विजुअल सपोर्ट है उस आर्ट इंस्टॉलेशन में, यानी कि हमेशा एक रेफरेंस, अगर आप चर्च गेट का साउंड बता रही हैं तो चर्च गेट का कुछ एक रेफरेंस है।
जी जी।
लेकिन अगर ये बात सुनने में बहुत अच्छी लगती है कि हर शहर का एक कैरेक्टरिस्टिक साउंड है, उसका एक परसोना है, ऐसा आप भी मानती होंगी, लेकिन ये थोड़ी सी एम्बिगुअस हो जाती है और उसे रिकॉर्ड करना एक ऑडियोग्राफर के तौर पर, आप उसमें अलग से क्या एफर्ट डालेंगी, जबकि आपके पास जो गैजेट्स हैं और जो मशीनें हैं और जो माइक्रोफोन की स्पेशलिटी है वो तो उसको खुद ही कर रही होगी, आपका कान उसे फ़िल्टर करके ग्रेस्प करता है, मशीनें उसको, तो आप उसमें आर्ट कैसे दिखाएंगी, कैसे बताएंगी आर्ट, मतलब उसमें आर्ट इंस्टॉलेशन जब आप कहेंगी तो एक मशीन ने जो कुछ रिकॉर्ड किया आपने उसको दिखा दिया, उसके बगल में आपने उसका कोई एक रेफरेंस इमेज लगा दी, इसमें आर्ट क्या है?
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। आ, आप दो इंसान हैं, एक सिटी को बहुत अच्छे से पहचानता है, एक सिटी को नहीं पहचानता है। उन दोनों को दो कैमरा दे दीजिए और बोलिए कि सिटी को शूट करके लाओ, तो दोनों का नज़रिया बहुत अलग होगा।
शूट करो,
एक इंसान जो सिटी को और कोई भी जगह को बहुत अच्छे से जानता होगा तो उसमें एक ठहराव होगा, क्योंकि वो एक चीज़ को बहुत बार देख रहा है, उसमें एक ठहराव होगा, उसमें एक्साइटमेंट नहीं होगी। वो एक जगह में जाके ये भी शूट करना है, ऐसे भी लेना, ओ my God it's so beautiful करके लेना है, ये वाला भाव नहीं होगा उसमें। वैसे ही because हम साउंड को देख नहीं पाते हैं, इसलिए बहुत अंडर एस्टिमेट करते हैं। तो साउंड भी एक विजुअल सेंस देता है। जैसे वैसे ही आप रिकॉर्डेड ले दे के दो इंसान को भेजिए जो सिटी को जानता है और जो सिटी को नहीं जानता है, तो वो दोनों का भाव बहुत अलग होगा। पर आप एक फर्स्ट गो में उसको शायद ना पहचान पाएँ, अगर एक थोड़ा सा रेफरेंस देंगे तो पहचानने में आसानी होगी। तो इसीलिए थोड़ा विजुअल रेफरेंस देना, आई I mean mean, वो थोड़ा आसान कर देता है। बट विदाउट विजुअल रेफरेंस भी अगर आप ध्यान से सुने तो वो फिल्म में भी है, you know, अगर आप ध्यान से सुने किसी चीज़ को तो जो ऑब्वियस है उससे परे कुछ सुन सकते हैं।
हम्म,
आप एक कनेक्शन ड्रॉ कर सकते हैं। अगर एक रैंडमली कोई जाके शूट कर दिया या फिर साउंड रिकॉर्ड कर दिया, शायद आपको वो कनेक्शन ड्रॉ करने में बहुत मुश्किल होगी। पर एक अगर सोच के, उस भाव के साथ, उस फेमिलियरिटी के साथ कुछ शूट किया गया है या साउंड रिकॉर्डेड है, तो आपको ज़रूर ज़रूर कुछ तो एक कनेक्शन होगा। और अगर जो रिकॉर्ड कर रहा है उसकी वो क्लैरिटी है कि मैं क्या किसके साथ कनेक्ट कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो ऑडियंस को भी दस में से या सौ में से एक ऑडियंस को हो सकता है वो सिमिलर कनेक्शन हो। विदाउट हैविंग that connection ना, अगर कोई जस्ट जा चला जाए तो कभी-कभी हो सकता है you know instantly उसका कोई इम्प्रॉम्प्टू एक आइडिया हो जाए और वो उसमें कुछ क्राफ्ट कर ले, स्कल्प्ट कर ले साउंड को। बट कभी-कभी आप जानते हैं उस चीज़ को, मैं आपके बारे में जानती हूँ तो आ, आपके बारे में ऐसा कुछ बोल सकती हूँ, लिख सकती हूँ या दिखा सकती हूँ, शायद जो पहली बार मिले वो ना दिखा सके। वही है साउंड में भी वो सच है।
और चूँकि अब साउंड की बात निकली है और चूँकि आपने साउंड डिज़ाइनिंग में ही पढ़ाई भी की है और हमारे साथ बहुत कम साउंड डिज़ाइनर हमारे शो में रहे, रसूल पुकुट्टी रहे हैं, लेकिन उतनी एट लेंथ बात नहीं हो पाई।
जी। जी।
आपसे पूछता हूँ कि साउंड डिज़ाइन में, और वो भी किसी विजुअल प्रेजेंटेशन में, सिनेमा में, क्या डिज़ाइन किया जाता है, क्या किया जाता है, आप मुझे बताएंगी?
हम्म।
क्योंकि जैसे कल ही मैं एक फ़िल्म देख रहा था, वो एक ईरानियन फिल्म थी ओल्ड मैन नेवर डाई, उसमें ऐसा कुछ भी करिश्मा नहीं किया गया था। बस कहीं बहुत दूर से आ रही है, लेकिन बस में दो बैठे हुए लोग, ऐसा लग रहा है कि फोरग्राउंड में ही बात कर रहे हैं। उसमें कोई पर्सपेक्टिव, कोई डायमेंशन, उसमें उन्होंने कुछ करने की कोशिश ही नहीं की थी। एक आदमी पहाड़ पर वो कहीं 200 मीटर दूर खड़ा हुआ है, वो भी उतना क्लियर सुनाई दे रहा था जितना वो नीचे खड़ा हुआ सुनाई दे रहा। डिज़ाइन में क्या डिज़ाइन करते हैं आप लोग साउंड में?
कि आप ऑडियंस को क्या सुनाना चाहते हैं। जैसे विजुअल स्टोरी में आप ऑडियंस को क्या दिखाना चाहते हैं।
हम्म।
जैसे आपके पीछे एक सिनेमाटोग्राफर खड़े हैं तो मैं शॉट में किसको दिखाऊं? अगर दोनों को ही दिखा रही हूँ, पर दोनों ही पूरे फोकस में हैं, पर कुछ तो है कि ऑडियंस जो देख देख रही है तो उसका नज़र जो है वो पीछे की तरफ जा रहा है, फोरग्राउंड में जो चीज़ें नहीं हैं उसके तरफ नहीं जा रहा है। कुछ तो है, वो कुछ तो Director का पार्टिसिपेशन होता है। वही है मैजिक या वही वो पार्टिसिपेशन या प्रेजेंस है Director का कि वो क्या दिखाना चाहता है। वैसे ही एक sound recordist और डिज़ाइनर का ये प्रेजेंस रहता है फिल्म में, पार्टिसिपेशन कि मुझे क्या सुना सुनाना है ऑडियंस को, और सुनाते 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 ये क्या बनाना है, क्या बुनना है, जिसमें इवेंचुअली जो फिल्म बोलना, you know whatever the film wants to say, वो सुने वो और मदद करे उसको और ज़्यादा कनेक्ट करने में। तो जैसे आपने बोला कि दूर में जो इंसान खड़ा है या पास में जो इंसान खड़ा है, उसमें पर्सपेक्टिव नहीं है लेट्स से एक साउंड डिज़ाइन में। मेरे बहुत पीछे एक इंसान खड़ा है और मैं जितनी वॉल्यूम में बात कर रही हूँ वो भी उतनी ही वॉल्यूम में बात कर रहा है। तो शायद उस स्टोरी में आ, ऐसा ही करना है, वो एक डिसीजन है। शायद मुझे दोनों को ही इक्वली इक्वल वॉल्यूम दे के मिक्स करना है, सुनाना है ऑडियंस को, और मैं शायद ऑडियंस को ही वो देना चाहती हूँ कि वो डिसाइड करे किसको सुनना है। तो मैंने अभी रिसेंटली एक फ़िल्म देखा एको बोल के इफ़ी में, और उसमें दो लोग बात कर रहे थे ऐसे फ़ोन में और एक लड़की फोरग्राउंड में थी और उसी के स्टोरी को हम कनेक्ट कर रहे थे और सडनली ऑडियंस को पता ही नहीं चला कि कब वो जो पीछे फ़ोन में बात कर रहे हैं उनके तरफ हम झुक गए, उनका स्टोरी इम्पोर्टेंट हो गया।
हम्म।
जहाँ पे एक बच्चा फ़ोन कर रहा है हेल्प नंबर में कि मेरे पेरेंट्स लड़ रहे हैं, मैं क्या करूँ, तो ये बोल रहा है आप जाके दरवाज़ा बंद कर दीजिए। कब हम इनको भूल गए और कब हम उनको सुनने लगे, ये वो साउंड स्क्रिप्टिंग बोल सकते हैं आप, जो कि विजुअल स्क्रिप्टिंग के साथ साथ उसके नीचे या उसके ऊपर एकदम कंटिन्यूसली जा सकता है।
हम्म, हम्म। तो इस तरह से ये एक ऐसा एरिया है, ये एक ऐसा डिसिप्लिन है जो अपने आप में गौर करने का है। मतलब एज अ व्यूअर आपको साउंड डिज़ाइनर के कंट्रीब्यूटर को भी, कंट्रीब्यूशन को भी समझना चाहिए एज अ व्यूअर। लेकिन लंबे अरसे तक जब तक ये इस तरह के कोर्स नहीं डिवाइस हुए थे और लोग उसमें जाते नहीं थे, उससे पहले तो सब कुछ ऐसे ही चला आ रहा था जो हम लोगों के यहाँ फिल्में बनती थी। आपको क्या लगता है इसमें कब से?
नहीं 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 नहीं, हम लोग अभी ज़्यादा अवेयर हैं, you know जब मोनो में भी साउंड था ना, जब सिंगल ट्रैक साउंड में फिल्में हम लोग देखते थे, या जब लाइव भी चलता था, लाइव म्यूज़िक चल रहा है और इमेजेस चल रहे हैं, तब भी हम तब भी साउंड का जो प्रेजेंस था बहुत ही स्ट्रॉन्ग था। आजकल हम उस चीज़ को बात कर रहे हैं। अभी मल्टीपल ट्रैक्स में हम लोग काम करते हैं, स्टीरियो से लेके सेवन पॉइंट वन से लेके पता नहीं कितने चैनल्स पे काम करते हैं। तो अभी लगता है कि चैनल्स पे काम करते हैं, ट्रैक्स में काम करते हैं, इसीलिए शायद पर्सपेक्टिव है। पर वो तो एक लेवल का पर्सपेक्टिव है, कितना ज़्यादा सुनाई दे रहा है, कितना कम सुनाई दे रहा है।
क्या सुनाई दे रहा है, क्या नहीं सुनाई दे रहा है, उसका भी तो एक पर्सपेक्टिव है ना। वो मोनो में भी आ सकता है, वो सिंगल ट्रैक में भी आ सकता है, तो वो तो पहले से ही था। अब ज़्यादा लोग बिकॉज इस स्पीकर से आया, उस स्पीकर से आया, नीचे से आया, सेंटर से आया, लगता है कि ओह साउंड बहुत ज़्यादा अभी डिमेंशन उसका चेंज हो गया। ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। वन ट्रैक में भी आपको क्या सुन रहा सुनाई दे रहा है, क्या नहीं सुनाई दे रहा है, क्या आप सुनना चाहते हैं, और आप देख के एक पत्थर है और आ, उसमें शायद ऐसे चाकू चल रहा है लेट्स से, और कोई साउंड नहीं है, पर आप सो यूज टू हैं उस साउंड को, वो जो स्क्रैच बहुत वो साउंड है कि आप सुन सकते हैं, you know if you even don't keep the sound, सिर्फ उस इमेज को रख दें तो आप वो साउंड सुन सकते हैं। तो साउंड सुनने का जो आप कैसे सुने उस पर भी अभी ऑडियंस थोड़ा एडुकेट हाँ हो गए हैं, इसीलिए शायद लगता है कि अभी ज़्यादा वो हो गया है।
सेंसिटाइज हो रही हैं। हम्म।
लेकिन अ, जो दो आँख बारह हाथ जो फिल्म थी, हाँ मैंने अभी एक डॉक्यूमेंट्री, बहुत लंबी डॉक्यूमेंट्री एडिट किया था, Mangesh Desai the sound man, तो उसमें मंगेश देसाई जी के ऊपर पूरी बायोग्राफिकल फिल्म है, उन्होंने क्या क्या फिल्म किया है, तो उसमें ये दो आँख बारह हाथ ये फिल्म थी।
हम्म। हम्म, शांताराम की, हाँ।
तो उसमें अगर आप कुछ कुछ सीक्वेंस देखें जो कि पूरा मोनो साउंड है, अभी भी लोग उसको याद रखते हैं। मतलब क्या साउंड डिज़ाइन, मतलब क्या सुंदर साउंड स्क्रिप्टिंग कि क्या सुनाना है क्या नहीं सुनाना है, अ, अभी ऑडियंस को ये नहीं सुनाना है बाद में सुनाना है, या अभी एक साउंड सुना देना है और पाँच मिनट के बाद उसको दो तीन बार सुनाना है, सो that एक पूरा नरेशन बने साउंड का।
हम्म।
तो तब भी था। और सबसे और बड़ा एग्जाम्पल ये है गाने।
हम्म।
गाने भी तो लोग कितना याद रखते हैं, वो भी तो एक साउंड का हिस्सा ही है।
साउंड है। हम्म।
जैसे आ, कुछ भी एक बहुत मेलोडियस गाना जिसमें थोड़ा सा झुकाव, थोड़ा सा कोमल स्वर लग जाते हैं तो इंसान थोड़ा वो फील करता है ना, थोड़ा सा मे बी इमोशनल और मे बी थोड़ा सा आ, तो नरम, तो उसका कनेक्शन तो हमेशा से है ऑडियंस। अभी मुझे लगता है कि ऑल्सो मुझे ये भी लगता है कि because of the entire digital format, you know, सब कुछ सुनाई देना भी ज़रूरत ज़रूरी नहीं है, you know मतलब चींटी भी चल रही है उसका भी एक आप चलने की आवाज़ डाल देंगे, इतना एचडी में हाई डेफिनेशन में सुनना भी ज़रूरी नहीं है, बिकॉज़ हम ऐसे सुन नहीं पाते हैं।
आ, फिल्म की शूटिंग के दौरान कितना इन्वॉल्वमेंट साउंड डिज़ाइनर का रहता है और कितना पोस्ट के दौरान फिर रहता है?
आ, बहुत ज़्यादा साउंड में तो बहुत सारे लोग काम करते हैं। आ, पहले तो अगर आजकल तो लोकेशन रिकॉर्डिंग होने लगी है ना, सिंक साउंड जिसको बोलते हैं।
सिंग साउंड। हम्म।
पहले तो बहुत पहले ऑप्टिकल ट्रैक में डायरेक्टली साउंड रिकॉर्ड हो जाता था पहले, पर उसके बाद डबिंग आने लगी।
हम्म, जी।
उसके बाद फिर से सिंक रिकॉर्डिंग जो होती है, आप बोल रहे हैं यही साउंड मुझे फाइनली ही रखना है, तो एक मिक्सर जिसको बोलते हैं या लोकेशन sound recordist, वो भी एक साउंड के फ्रेटर्निटी के साउंड डिपार्टमेंट में वो भी एक जन है।
हम्म, हम्म।
उसके बाद जो साउंड क्लीनिंग करते हैं, साउंड एडिटर हैं, साउंड क्लीनिंग करते हैं, साउंड को एडिट करके प्रॉपरली रखते हैं, डायलॉग्स को एडिट करके रखते हैं, जो डायलॉग एडिटर हैं। फिर जो इफ़ेक्ट्स लगाते हैं डिज़ाइन में, जैसे घड़े का साउंड मिसिंग है, आपने बोला घड़े का साउंड और डालना है तो इफ़ेक्ट्स लगाते हैं, वो लोग साउंड एडिटर होते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
और उनके साथ साउंड डिज़ाइनर काम करते हैं, जो उनको बोलते हैं कि क्या क्या लगाना है, कहाँ क्या लगाना है, स्क्रिप्ट को कैसे फॉलो करना है। उनको as a person sound designer अब जो वो जैसे वो काम करते हैं उस काम को, उस सेंस को फिल्म में कैसे लाना है वो भी करते हैं। उसके सब कुछ हो जाने के बाद साउंड मिक्सिंग होती है, जो फाइनल री रिकॉर्डिंग होता है, तो मिक्सिंग इंजीनियर रहते हैं। और अगर फिल्म में गाना है या स्टोरी में गाना है तो म्यूज़िक Director, जो जिनको भी बहुत अच्छा एक साउंड की नॉलेज होना चाहिए, तो वो भी रहते हैं। तो ये ऐसे बहुत सारे लोगों को मिला के पूरा साउंड डिपार्टमेंट का काम होता है। तो बहुत सारे लोग हैं इसमें।
एक तो आपने मंगेश देसाई जी का नाम लिया, कुछ और नाम लीजिए, उतने पुराने ना भी हों तो भारत के हों, विदेश के हों, जो आपके पेशे में आपके लिए एक, आ, एक आदर्श की तरह है कि मतलब वाह क्या काम है।
आ, वो बहुत मतलब अब अगर आप मुझे पूछेंगे कि आप किसी का नाम लीजिए लाइक या फिर फिल्म मेकर या साउंड रिकॉर्डिस्ट, शायद मैं किसी का भी नाम ले पाऊँगी।
हाँ, हाँ। ठीक है, हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ, बिकॉज पत
हाँ, किसी मतलब किसी का कुछ अच्छा है, किसी का कुछ अच्छा है, सब मिलाकर एक अनुभव बनता है, ये कहना चाहती हैं आप।
हाँ हाँ, मतलब सच में ये क्वेश्चन मुझे ये तो सब पूछते हैं ना कि आप बताइए कौन से फिल्म मेकर ऐसे हैं जिनका काम अच्छा लगा या साउंड अच्छा लगा।
हम्म, हम्म। हम्म, ऐसे सिंगल आउट नहीं किया जाना चाहिए, किया नहीं जा भी नहीं सकता।
तो नहीं, मैं तो मतलब सच में मुझे सच में ऐसे कोई ऐसा नहीं है जो जिसका काम मुझे सिर्फ उसी का ही काम इंस्पायर किया होगा या फिर उसी को ही मैं बोलूँगी it can be a reference.
हम्म, हम्म।
तो एक चीज़ कोई दूसरे स्टोरी के लिए रेफरेंस हो सकता है, पर एक कॉमन प्लेटफॉर्म के लिए नहीं हो सकता कि ये अच्छा साउंड है या ये अच्छा कैमरा है या तो इस तरीके से इस आंसर को देने में मुझे हमेशा मुश्किल।
हम्म, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। तो हम लोग अब करीब करीब बातों के आखिरी हिस्से में पहुँचे हैं। Lipika, चूँकि आपने शुरू में बताया कि आपने कुछ गाना भी सीखा है, तो अब हमारे लिए कुछ गा कर सुनाइए।
हम्म।
अ,
और आ, जो अपना हिंदुस्तानी क्लासिकल सीखा है वो तो सुनाइए ही, फिर इसके लिए भी तैयार रहिए कि आप क्या हो भाषा में भी कुछ गा सकती हैं, कोई लोकगीत, कुछ नानी का सुना हुआ, कुछ भी। पहले आप गुरुजी वाला सुनाइए।
मैं अ, मैं बहुत कनेक्टेड थी अ, गाने से। अ, बहुत रियाज़ भी करती थी। एक जब मैं बहुत छोटी थी एक्चुअली, उम्र भी कम पड़ गया कि मैं विश-, विशारद जो होता है ना वो भी नहीं दे पाई क्योंकि मैं बहुत छोटी थी, सीख लिया था पर नहीं दे पाई। उसके बाद क्या हुआ ना, ये जो अ, अ, पढ़ना और क्या करना है अकेले और जीवन को देखना, उसमें सच में गाने से बहुत दूर चली गई हूँ। पर जब FTII में थी तब एक मज़ेदार चीज़ मैं बता सकती हूँ। वहाँ पे मैंने ऑर्केस्ट्रा में गाया है। बहुत लोग ये जानते नहीं हैं, मेरे दोस्त लोग भी नहीं जानते हैं। जो एक्टिंग बैच के स्टूडेंट्स हैं ना, एक दो, उनसे मैं कपड़े लेके जाती थी जनरली, क्योंकि तभी पैसे उतने ज़्यादा मेरे पास थे नहीं जो पढ़ाई किया मैंने, और पुणे जैसे शहर में होता भी नहीं था प्रोजेक्ट ये वो, तो मुझे लगा कि कुछ तो करना चाहिए, तो गाना गाना चाहिए। तो मेरा वो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है एक्टिंग बैच के स्टूडेंट से कपड़ा लेके स्टेज में परफॉर्म करना। बड़े सिंगर्स जब गा के रेस्ट लेंगे तो बीच में जो न्यू कमर या वैसे उनको चांस देते हैं उसमें गाना। पर समहाउ मेरी आवाज़ बहुत पसंद आ गई लोगों को और मुझे चांस देने लगे और मैंने बहुत एंजॉय किया वो दौर। उसके बाद शायद मैंने गाना ही नहीं गाया, फिल्में बनाते बनाते वक्त वो मौका ही नहीं मिला और जस्ट मौका ही नहीं मिला, मैं दूर चली गई और धीरे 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 वो सब होने लगा।
हम्म।
और बहुत लोग मुझे पूछते हैं कि अगर गाना सीखा ही था तो क्यों उसको अभी क्यों नहीं गाते हो? और मुझे आ, लगता है you know सिर्फ बहुत अच्छा वॉइस होना आ, ही सब कुछ नहीं है, वॉइस में भी खुद का एक वॉइस होना चाहिए, you know शब्दों में भी वो ताकत होना चाहिए। जो आप गा रहे हैं वो वो कुछ बो, कुछ तो बोलना चाहिए उसको। तो वैसे शब्द मुझे नहीं मिले, वैसे कहानी मुझे नहीं मिली जिसको मैं गा के सुना सकूं। अगर मुझे मिलेगा कभी तो मैं गा के सुनाऊंगी। पहले जब हिंदुस्तानी क्लासिकल में जो बंदिशें होती थी, आ, सब सैया बलमा अनाड़ी सैया <laughs> ये सब मैं तो बचपन में गा देती थी। बाद में आ, हर वक्त सिमिलर लिरिक्स, सिमिलर रेंडिशन वो करना मुझे कहीं कहीं वो लगा, मुझे लगा एक मुझे तो एक वॉइस लेके गाना है। आ, बचपन में एक गाना मुझे बहुत अच्छा लगता था एस डी बर्मन जी का, आ, अभिमान फिल्म का नदिया किनारे। और अभी अनाड़ी सैया अच्छा नहीं लगता है। <laughs> वो लिरिक्स और ये सब मुझे लगता है अरे कुछ और लिख सकते हैं, पर तब मैं बहुत गाती थी तो वो मैं सुना सकती हूँ।
सुनाइए।
हे नदिया किनारे हेराए आई कंगना, नदिया किनारे हेराए आई कंगना, ऐसे उलझ गए अनाड़ी सजना, ऐसे उलझ गए अनाड़ी सजना, नदिया किनारे हेराए आई कंगना, नदिया किनारे हेराए आई कंगना, काहे पनघट ऊपर गई थी चल के अकेले हो, मारी हंस हंस ताना, सारी सखियाँ सहेली, गोरी और जाओ न मानो कहना, गोरी और जाओ न मानो कहना है, नदिया किनारे हेराए आई कंगना, नदिया किनारे हेराए आई कंगना, हेराए आई कंगना।
वाह, ये तो मेरा भी बहुत पसंदीदा गीत है और जिसमें एक ताने को, ताना देना कहते हैं ना, ताना मारना, व्यंग्य करना, उसको कैसे एक गाने की इस लाइन में गोरी और जाओ और जाओ, मतलब कहना ना मानो, ये वाला जो एक अंदाज़ है, और जाओ और जाओ, नहीं माना था ना मेरी बात कहना, ये जो इसको गाने में एक कैसे एक छोटे से अंदाज में उन्होंने पिरोया।
अच्छा। हम्म। हम्म। शायद ये जो अ, एक अ, जैसे कहानी जैसी है ना ये पूरा, तो वो इसीलिए मुझे बहुत पसंद आ गया था कि एकदम विजुअल इमेजेस हैं।
हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल, हाँ हाँ।
अगर आप देखे भी ना एक्ट्रेस को, एक कहानी जैसे आप इमेजिन कर सकते हैं, तो तब तो मुझे समझ में भी नहीं आता था।
कर सकते हैं। हम्म हम्म हम्म।
तो बचपन में बहुत गाती थी और शायद गाने के बहुत बार ये बहुत बाद ये फिल्म देखा मैंने और लगा ओह ऐसा विजुअलाइजेशन है।
हम्म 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 हम्म।
या
अब आप हमको हो में कुछ गाइए।
हो तो मैं बिल्कुल बोल नहीं पाती।
अच्छा।
या बचपन में समझ में आता था, नानी के साथ बात भी करती थी कुछ कुछ, बट मैं बिल्कुल नहीं बोल पाती। और जब उड़ीसा गई तो मैं बहुत सारे ऐसे ही एक दिन लगा कि कुछ तो गाना रिकॉर्ड करना चाहिए because मुझे वो बहुत अच्छा लगता है जैसे ट्यून में लोग गाते हैं। तो मैं बहुत सारे गाँव में गई थी और रिकॉर्ड किया था गाना और हमेशा सोचा था कि ये गाना सुन के सीखूंगी, पर कभी नहीं सीख पाई, मतलब वो मौका ही नहीं मिला। पर मैं ज़रूर सीखना चाहूँगी और गाऊँगी।
फिर भी आपने अपने रिसर्च या इस तरह के ट्रैवलिंग के दौरान ये पाया होगा हो में गाने वाले लोग हैं?
जी हाँ, बहुत। जैसे हम लोग, मैं किसी और के साथ थी जो कैमरा कर रहे थे, तो हम दोनों जस्ट गांव में चले गए और जब लोगों को पता चला कि मैं कम्युनिटी से हूँ, वो कम्युनिटी से हूँ और अ, शायद हमारा जो किली है या जो क्लैन है वो दराई है, तो दराई के बहुत कम लोग रहते हैं कहीं पे, ऐसा पता था उनको। तो दराई किली के लोग आए हैं, अरे अरे बुलाओ। तो ऐसे हम घर पे ही, और घर पे किसी को भी आप गाना गाने के लिए बोलेंगे तो वो किसी के बारे में भी किसी भी ओकेजन में गाना गा देंगे। ऐसे मेरे पास बहुत सारा रिकॉर्डिंग है। तो ऐसे ही शाम को एक बार सब लोग रात को बैठे थे और बातें कर रहे थे, खाना बन रहा था, आग भी जल रही थी, करंट भी नहीं था गांव में। तो सडनली कोई चार लोग मिलने आए थे, चार लोग से सब बैठे हुए थे।
हम्म
मैंने बोला सब एक साथ गाना गा सकते क्या? हाँ। तो सब लोग एक साथ एक चीज़ को गाए।
हम्म
तो गाना तो ऐसा ही है। और रिसर्च के दौरान मतलब देखिए ना, कम्युनिटी में होके भी आपको रिसर्च करना पड़ रहा है जाके, तो जो भी हो।
हम्म हम्म
तब मैंने और भी एक बात देखा कि जो रिदम होता है ना, उसको दूर से सुन के एक बता सकता है कि ये कौन से कौन से ओकेजन का है।
हम्म
तो अभी बच्चा हुआ है या अभी शादी होने वाली है या अभी कोई मर गया है, तो वो रिदम भी अलग होते हैं। तो रिदम दूर से सुनाई दे ना, तो आपको पता चलता है कि वो बच्चा हुआ है।
तो Lipika जी, हम लोग अब करीब करीब बातें ख़त्म करेंगे। जिन विषयों पर आप ज़्यादातर फिल्में अभी तक बना रही हैं वो प्रकृति और मनुष्य के मधुर संबंधों की इच्छा या कहिए कि उस उद्देश्य से बना रही हैं शायद। क्या कहेंगी अभी आप ख़ास तौर पर ये जो विकास का एक पूरा स्वरूप हम लोगों के यहाँ चल रहा है और साथ में हम धीरे धीरे उसके लिए भले स्लोगन लिखे जा रहे हों, कैंपेन चलाए जा रहे हों,
हम्म हम्म।
क्या है, हो क्या रहा है?
पहले तो सब लोग बहुत अकेले पड़ रहे हैं, पहली बात तो ये है। और अकेलेपन से क्या हो रहा है ना, आप रियलिटी से थोड़ा अलग हो जा रहे हैं, because आप अकेले तो हो जा रहे हैं, because देखिए ना, ज़्यादा पढ़ने के लिए आप बाहर जा रहे हैं, फैमिली से अलग हो रहे हैं, या फिर आप एक तरीके का प्रोफेशनल्स आपने पढ़ाई की है और उस प्रोफेशन में आप चले गए हैं और उसमें ऐसे बंध गए हैं कि आप शायद वो काम करना भी नहीं चाहते हैं, लेकिन कोई और ऑप्शन नहीं है, आपको वो काम करना ही पड़ेगा। तो वहाँ से आप निकल नहीं पा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, क्योंकि आपको कहीं पहुँचना है, आप नाम कमाना है, घर बनाना है, सिक्योरिटी देनी है। और भी ये है कि एक जो ये अचीव करना है या देश को या खुद को, वो बहुत ज़्यादा you know बहुत ज़्यादा अंडरलाइन हो गया है अभी। पैदा होने के बाद ही हमको पता चल जाता है कि हमें अचीव क्या करना है, you know. उससे क्या होता है ना, हम बहुत अकेले पड़ जाते हैं अपनी अचीवमेंट के जर्नी में, या वो you know survival के स्ट्रगल में बहुत अकेले पड़ जाते हैं। और उससे जो डिस्कनेक्शन, आप डिस्कनेक्टेड हो जाते हैं, उससे सोसाइटी में क्या हो रहा है, पॉलिटिकली क्या हो रहा है, या आपकी नेबर के साथ क्या हो रहा है, आप ज़्यादा अवेयर ही नहीं रहते उसके बारे में, you know. जब तक वो अवेयरनेस नहीं आएगा, सिर्फ आप, आप एक वीडियो क्लिप देख लेंगे जहाँ पे एक सेलिब्रिटी बोल रही है कि मैं तो कांच का बोतल लेके ले जाती हूँ, पानी पीती हूँ, वैसे वैसे you know visual imagery आ रहे हैं कि आप ऐसे अपने नेचर का ख्याल रख सकते हैं या विकास क्या है समझ सकते हैं। ऐसे छोटी-छोटी सोशल मीडिया में या फिर जैसे इंटरनेट के थ्रू जो जो इन्फॉर्मेशन आ रहे हैं, हम अकेले पर हो रहे हैं और उस इन्फॉर्मेशन को ले रहे हैं। जैसे कम्युनिटी के साथ एक फ्रेंड्स फ्रेंड्स ही दोस्ती कम्युनिटी है या एक जैसे सोच रहे हैं उनके साथ कुछ भाव आदान, वैसा बहुत कम हो गया है। तो मुझे ये लगता है कि you know जो इंडिविजुअलिस्टिक अप्रोच है हमारा, अगर अ, उसका परसेप्शन बदले कि अ, अगर हम वो समझ पाएँ कि you know वो क्या अप्रोच है और वो हम हमें किन किन सब चीज़ों से दूर रख रहा है, अगर वो समझ पाएँ किसी तरीके से तो हर चीज़ में हम अ, बहुत कुछ कर सकते हैं। अवेयर होना बहुत ज़रूरी है। आप अवेयर नहीं होंगे तो आपको अफेक्ट ही नहीं करेगा तो आप क्या करेंगे उसके बारे में। तो वो होने के लिए आपको एक बहुत मेंटली हेल्दी और फिज़िकली हेल्दी और एक खुशी वाले माहौल में, एक हेल्दी माहौल में जीना बहुत ज़रूरी है। इधर हम उस माहौल को क्रिएट करें अपने घर में और अपने घर के बाहर, अपने छोटे से शहर में या सिटी में, या फिर एटलीस्ट अपने साथ कुछ अप, अपने आप को अवेयर करें और कुछ परिवर्तन लाएँ किसी भी मीडियम में। आप जिस भी मीडियम में काम कर रहे हैं वो एक्सप्रेसिव ना भी हो पाए, आप किसी ऐसे भी मीडियम में काम कर सकते हैं जो कम्प्लीटली एक्सप्रेशन से दूर है, लेकिन बेसिक ह्यूमन एक्सप्रेशन तो है, आप एक किसी के साथ बात तो कर सकते हैं, वो पहला प्योर एक्सप्रेशन का मीडियम है। तो अवेयर होना बहुत ज़रूरी है, बीइंग एन इंडिविजुअल और अ filmmaker और जो भी, वो मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है अभी वो बाकी सब चीज़ों से।
बहुत बहुत शुक्रिया Lipika, आपने हमारे लिए इतना समय दिया और बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
मुझे बहुत अच्छा लगा बहुत सारी बातें करके। Thank you.
ये थी lipika singh darai प्रोग्राम guftagoo में, जो कि कई नेशनल अवार्ड जीत चुकी हैं फिल्मों के, और हमारे साथ guftagoo में आज अपने जीवन की यात्रा और अपनी रचनात्मक यात्रा शेयर कर रही थी। कुछ कहना चाहते हो हमारे आज के इस एपिसोड के बारे में तो आप हमें लिख सकते हैं feedback dot R S T V at Gmail dot com पर। और इस हफ्ते जो प्रतिक्रियाएं आपकी हम तक पहुंची हैं उनमें से एक प्रतिक्रिया फिलहाल आपके लिए।